नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Chintan Dedhia, आँख के पर्दे का स्पेशलिस्ट, आज आपको मधुमेह के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। आज भारत देश में छः करोड़ से भी ज़्यादा लोग इस मधुमेह से ग्रसित हैं। इसके लिए विश्व में भारत मधुमेह की राजधानी बन चुकी है। मधुमेह आखिर क्या है ये मधुमेह? अपने शरीर के खून में शक्कर मतलब शुगर का प्रमाण बढ़ जाना, इसे हम मधुमेह कहते हैं। इस मधुमेह के कारण शरीर के हर एक अंग पर उसका असर होता है और आँख के भी हर एक भाग पर उसका प्रभाव होता है। आँख के पर्दे पर जो मधुमेह के कारण प्रभाव होता है, इसे हम इंग्लिश में Diabetic retinopathy कहते हैं, जिससे दृष्टि खोने का और अंधापन आने के संभावना बहुत हाई होती है। शुरुआती स्टेज में मरीज़ को कोई लक्षण नहीं होती है, ना आँख में दर्द होता है, ना आँख की लाली होती है, नज़र भी नॉर्मल होती है, तो मरीज़ को लगता है सब सही है। और अंतिम स्टेज में पर्दे में सूजन आ जाती है और रक्त का रिसाव भी होता है, तब जाके मरीज़ की नज़र कम होती है और तब मरीज़ नेत्र चिकित्सक के पास जाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हर मधुमेह से ग्रसित मरीज को निरंतर समय पर आँख का डिटेल चेकअप करना चाहिए, पुतली फैला के। और अगर कुछ Diabetic retinopathy के संकेत मिलते हैं तो ओसीटी स्कैन करके या फिर ज़रूरत लगी तो एंजियोग्राफी करके उसका तुरंत ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए। ट्रीटमेंट में आज अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से हम लेज़र करते हैं, इंजेक्शन्स देते हैं, जिससे पर्दे पर की सूजन कम हो जाती है और रक्त का रिसाव भी बंद हो सकता है। आज अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से हम Diabetic retinopathy का ट्रीटमेंट सारवार कर सकते हैं। लेज़र ट्रीटमेंट और इंजेक्शन से हम पर्दे पर का पर्दे पर की सूजन और रक्त का रिसाव बंद भी कर सकते हैं। और अगर बहुत खून बह गया है आँख में और पर्दा अगर जगह से निकल गया है तो एक जटिल पर्दे की सर्जरी भी पॉसिबल है। टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट से आज सर्जरी के सर्जरी का टाइम भी कम हो चुका है और सर्जरी के इंस्ट्रूमेंटेशन इक्विपमेंट भी बहुत ही सुधर गए हैं, नए नए मशीन आ गए हैं और सर्जरी के बाद पेशेंट का रिकवरी भी काफ़ी फास्ट और क्विक हो चुका है। इसलिए हर Diabetes से ग्रसित मरीज़ को निरंतर समय पर अपना आँख का डिटेल चेकअप करना बहुत ही ज़रूरी है और शुगर का कंट्रोल भी स्ट्रिक्ट रखना बहुत ज़रूरी है ताकि यह Diabetic retinopathy फास्ट प्रोग्रेस ना हो। और साथ में ही ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी ब्लड में कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हर मधुमेह मतलब Diabetes से ग्रसित मरीज को अपना शुगर का स्ट्रिक्ट कंट्रोल करना चाहिए और आँख का चेकअप रेगुलर नियमित समय पर करना बहुत ज़रूरी है, ताकि अगर कुछ हमें Diabetic retinopathy के संकेत मिले तो उसका सही समय पे इलाज हो जाए, ताकि दृष्टि खोने से बचा सके और अंधापन को अटका सके हम। Thank you.